दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा रिजल्ट और वन रक्षक रिजल्ट के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि मध्य प्रदेश पुलिस विभाग यानी कि मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा रिजल्ट जो है उसका शुद्धि पत्र जो है वो 22 तारीख को आ चुका था, 22 फरवरी 2024 को आ चुका था और आज तारीख हो गई है लगभग 4 मार्च। आज 4 मार्च 2024 हो गई है। लगभग दो हफ्ते से ज़्यादा का समय बीत चुका है, दो हफ्ते का समय बीत चुका है, मगर अभी भी पुलिस का रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। ठीक है, वन रक्षक का रिजल्ट मार्च के पहले सप्ताह में आने वाला था। ऐसा कहा गया था कि मार्च के पहले सप्ताह में जो है वन रक्षक का रिजल्ट आ जाएगा और फरवरी, फरवरी के लास्ट सप्ताह में जो है पुलिस का रिजल्ट आ जाएगा। तो फरवरी बीत चुका है, मार्च का पहला सप्ताह हो चुका है, अभी भी ना पुलिस का रिजल्ट आया ना मार्च में वन रक्षक का रिजल्ट आने वाला था, उसका भी कोई अता पता नहीं है कब तक पॉसिबिलिटी है, क्या है, अपन देखते हैं, बात करते हैं। एक बार फिर स्वागत है आपका अपने परिवार इजी टू सक्सेस में। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले अपन बात करते हैं कि जो रिजल्ट आने वाला है वो सभी को पता है कि 113% पे आने वाला है। 113% पे रिजल्ट आने वाला है। 113% का मतलब यह है कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि जो टोटल पोस्ट थी उस टोटल पोस्ट में से 87% रिजल्ट जो है अभी जारी किया जाएगा। 87% रिजल्ट जो है वो अभी जारी कर दिया जाएगा। इसमें 14% जो रिजल्ट है वो होल्ड कर लिए, सॉरी 13% रिजल्ट जो है वो होल्ड कर लिए जाएंगे। 13% रिजल्ट जो है वो होल्ड कर लिए जाएंगे जनरल के, और 13% रिजल्ट जो है वो होल्ड कर लिए जाएंगे ओबीसी के। ठीक है, यानी 26% रिजल्ट जो है वो होल्ड कर लिए जाएंगे और बाकी के रिजल्ट जो है वो दे दिए जाएंगे। यानी 87% पर अभी रिजल्ट दे दिया जाएगा और 26% रिजल्ट को रोक दिया जाएगा। अब दोस्तों इसमें किसका फायदा किसका नुकसान ये भी देख लेता हूँ थोड़ा सा अपन। अभी इसमें ये होने वाला है कि 26% विद्यार्थियों को रोकेंगे, यानी कि रिजल्ट तो आप दे रहे हो, ठीक है, रिजल्ट में तो आपको बुलाएंगे, फिजिकल में भी आपको बुलाएंगे, फिजिकल जब होगा तो फिजिकल के लिए भी आपको बुलाएंगे, फिजिकल भी हो जाएगा आपका। मगर फिजिकल के बाद जो मेरिट बनती है, जो मेरिट बनती है वो मेरिट में 26% स्टूडेंट को रोका जाएगा। ठीक है, अब कोर्ट का फैसला आने के बाद इस 26% को रिलीज किया जाएगा। अब इसमें से 13% ही रिलीज हो पाएंगे, चाहे वो ओबीसी के हैं, यानी कि कोर्ट का केस जो है ओबीसी के फेवर में आया तो 13% ओबीसी को रिलीज किया जाएगा, और अगर जनरल अनरिजर्व्ड के पक्ष में 13% में रिजल्ट आया तो उनको रिलीज किया जाएगा। यानी कि अगर ओबीसी के 13% बच्चे फिजिकल पास कर भी लेते हैं और अंतिम पड़ाव भी पास कर लेते हैं फिर भी उनका रिजल्ट रोक दिया जाएगा, यानी कि उनका मेरिट में नाम नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि कोर्ट का फैसला जनरल में आया। अगर कोर्ट का फैसला ओबीसी में आया तो स्वाभाविक बात है ओबीसी को मेरिट में पास कर दिया जाएगा और जनरल के बच्चों को रोक दिया जाएगा। ये अंतिम फैसला है कोर्ट का। मगर दो दिन पहले इसी में एक ट्विस्ट आया था कि कोर्ट से एक बयान जारी हुआ था कि हमने ये सत्यासी तेरह का फार्मूला नहीं दिया है, ये सत्यासी तेरह का फार्मूला हमने नहीं दिया है। और कल, कल की बात करें तो कल की बात करें तो कल जब लल्लन टॉप का, कल लल्लन टॉप का मुख्यमंत्री जी का, मुख्यमंत्री जी का इंटरव्यू जब चैनल पे आया था, लल्लन टॉप के चैनल पर, तब उनसे इस बारे में बात की गई थी। तो उन्होंने कहा था कि प्रक्रिया को आगे तो बढ़ाया जाए, किसी प्रकार से प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए, इसलिए इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए सामान्य प्रशासन विभाग ने, किसने? सामान्य प्रशासन विभाग ने इस फार्मूले को तैयार किया है, सत्यासी तेरह के फार्मूले को तैयार किया है कि इस प्रकार से फार्मूले को तैयार करके जितने भी रिजल्ट होल्ड पे हैं इन सारे रिजल्ट को दिया जाए। ठीक है दोस्तों, अब बात आती है कि अट्ठाईस हजार पद पे नियुक्ति देने वाले थे। पांच फरवरी को अट्ठाईस हजार पद पे नियुक्ति होने वाली है। कल भी इंटरव्यू में कहा है कि अट्ठाईस हजार पद पे कुछ ही दिन में नियुक्ति की जाएगी, मगर ये अट्ठाईस हजार पद में न वन रक्षक के पद है, न वन रक्षक के पद है और न ही mp Police के पद है। क्यों? क्योंकि अभी वन रक्षक के इस विद्यार्थियों की नियुक्ति नहीं मिल सकती और mp Police के विद्यार्थियों की नियुक्ति नहीं मिल सकती, दोनों को नियुक्ति नहीं मिल सकती। कारण यह है क्योंकि वन रक्षक का रिजल्ट आएगा तो वन रक्षक में भी फिजिकल है और mp Police का रिजल्ट आएगा तो mp Police में भी फिजिकल है। mp Police में सात गुना यानी सेवन एक्स विद्यार्थियों का चयन किया जाता है। सात हजार वैकेंसी तो लगभग उन पचास हजार या पचास हजार विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा। वन रक्षक में दो हजार वैकेंसी है तो इसमें थ्री एक्स का चयन किया जाता है, यानी कि लगभग छह हजार विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा। और अंतिम फैसला इनका मेरिट जो आती है वो कब आती है? वो आती है फिजिकल के बाद ही। तो अभी फॉरेस्ट में यानी वन रक्षक में और पुलिस में दोनों में जो है वो अंतिम फैसला ही बाकी है, यानी कि रिजल्ट आएंगे पहले, रिजल्ट के बाद फिजिकल होगा, फिजिकल का मेरिट आएगी, उन्हीं के बाद इनकी नियुक्ति होगी। तो अभी जो अट्ठाईस हजार नियुक्ति होने वाली है उसमें वन रक्षक और पुलिस दोनों की भर्ती नहीं होने वाली, नियुक्ति नहीं होने वाली है। साथ में अगर अपन बात करें तो अभी जो है रिजल्ट पुलिस का हो सकता है कि आज सोमवार है और आज ही यानी कि मार्च का पहला सप्ताह भी लगना लग गया है और आज ही पुलिस का रिजल्ट जो है वो आ जाए।
अगर आज मान लो पुलिस का रिजल्ट आता भी है तो इनका फिजिकल जो इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा, क्योंकि लगभग लगभग मार्च के अंतिम सप्ताह में जो है वो आचार संहिता लग जाएगी, यानी चुनाव होने वाले हैं, लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं, तो लोकसभा चुनाव के कारण आचार संहिता लग जाएगी और आचार संहिता में पुलिस फिजिकल नहीं होगा। पुलिस फिजिकल जो है वो चुनाव के बाद ही होगा, यानी कि मई में, मई के बाद, मई के बाद यानी कि जून में ही फिजिकल होगा इनका। यानी कि विद्यार्थियों का फिजिकल के लिए लंबे समय तक इंतजार और करना पड़ेगा। अभी मार्च चल रहा है, लगभग जून में यानी तीन माह का इंतजार और करना पड़ेगा। लगभग छह माह से इंतजार कर रहे हैं, लगभग एक साल का ही समय हो जाएगा इन्हें दौड़ते दौड़ते। कई विद्यार्थी को बहुत सारी समस्या आ रही है, मगर प्रशासन की इच्छा होती है, प्रशासन का जो मन होता है वो उस प्रकार से काम होते हैं। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतनी जानकारी ठीक थी, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम, जय श्री राम।